अदिति अपने हाथ आए उस फटे हुए पेपर को देखने लगती है। वो ऑफ़िस का काम छोड़कर उस पेपर को लेकर बेड पर बैठ जाती है और देखती है। उसके चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है। दूसरी तरफ़ अदिति के मम्मी पापा परेशान लग रहे थे और आपस में बात कर रहे थे। अदिति को मिश्रा जी से हुई हमारी बात नहीं सुननी चाहिए थी। पता नहीं इस वक्त उसे कैसा महसूस हो रहा होगा।
ठीक कह रही हो तुम, उसे बहुत बुरा लग रहा होगा, वो भी एक अनजान व्यक्ति की बातों का। अभी तो वो बिज़ी होगी, शाम को उसका ऑफ़िस खत्म होने के बाद उससे बात करेंगे और समझाएँगे।
हम्म ठीक है। दूसरी तरफ़ अदिति उस कागज़ को देखते देखते किसी सोच में डूब जाती है। उसे अपने सामने एक चौदह पंद्रह साल की लड़की टेबल चेयर पर बैठी कुछ लिखती दिखाई देती है। वो बस उसे देखे जा रही थी। अदिति के मन में एक अलग ही जोश भर जाता है। उसके चेहरे पर एक आत्मविश्वास से भरी मुस्कान आ जाती है। वो अपने कमरे की खिड़की खोलती है, जिससे एक ठंडी और ताजी हवा का झोंका अंदर आ जाता है। वो आँखें बंद करके और बाहें फैलाकर उस ताजी हवा के झोंके को महसूस करती है। शाम को अदिति के मम्मी पापा उसके कमरे में आते हैं। अदिति उस वक्त अपना लैपटॉप बंद कर रही थी। अरे मम्मी पापा, आप दोनों आपके चेहरे देखकर लग रहा है जैसे कुछ कहना चाह रही हैं। हाँ कहना तो है, पर समझ नहीं आ रहा कि कैसे कहें। ऐसा भी क्या कहना है?
हम बस इतना कहना चाहते हैं कि किसी भी बाहर के इंसान की बातों को दिल से लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग दुनिया में दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा करके वो खुद को ऊँचा दिखा रही हैं।
तुम्हारे पापा सही कह रहे हैं बेटा, ऐसे लोगों की बातों को मन से नहीं लगाते। वही करो जो हमारा मन करना चाहे। आप लोग ये सब मुझसे क्यों कह रहे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे जो भी उस लड़के ने कहा उसका बुरा नहीं लगा। आप लोग परेशान मत होइए। तुम सच कह रही हो? हाँ मम्मी, अगर इस तरह से हर बात का बुरा मानकर बैठ जाऊँगी तो कैसे काम चलेगा? अभी आप लोग टेंशन मत लो और छोड़ो इन सब बातों को। अदिति एक मुस्कुराहट के साथ उनसे कहती है, उसके मम्मी पापा के चेहरे पर भी एक मुस्कान आ जाती है। वो लोग वहाँ से चले जाते हैं।
चलो शुक्र है भगवान का कि अदिति का मूड नहीं खराब है।
मूड तो नहीं ही खराब है, बल्कि मैंने उसके चेहरे पर जो मुस्कान देखी उसमें एक अलग ही चमक थी। मुझे समझ तो नहीं आया कि ऐसा किस वजह से है, पर देखकर बहुत अच्छा लगा। भगवान करे ये मुस्कान हमेशा हमारी बेटी के चेहरे पर बने रहे।
हम्म।
अगले दिन अदिति की मम्मी उसका नाश्ता लेकर उसके कमरे में आ रही थी कि तभी अदिति तैयार होकर बाहर आ जाती है। अरे तुम आज बाहर आ गई? आज ऑफ़िस में काम कम है क्या? अदिति डाइनिंग टेबल पर बैठते हुए कहती है, काम तो है, पर अभी पंद्रह मिनट है ऑफ़िस टाइम शुरू होने में, तो मैंने सोचा आज साथ में ही ब्रेकफास्ट कर लूँ। उसके मम्मी पापा उसे हैरानी से देखने लगते हैं। क्या हुआ, आप लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं?
नहीं, कुछ नहीं, बस बहुत दिनों बाद तुम्हारे चेहरे पर इतना सुकून देखा। अच्छा है, ऐसे ही रहा करो बस।
अदिति मुस्कुरा देती है और अपना ब्रेकफास्ट करने लगती है।
चलिए अब मैं जाती हूँ, ऑफ़िस टाइम शुरू हो गया है।
ठीक है।
अदिति अपने रूम में आती है और अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लेती है। दोपहर के दो बजे वो अपने कमरे का दरवाज़ा खोलती है और खाना खाने बाहर आती है। क्या बात है बेटा, ज़्यादा काम है क्या? कमरा भी बंद कर रखा था तुमने? हाँ मम्मी, काम थोड़ा ज़्यादा है इस वक्त। वो जल्दी से खाना खाकर अपने कमरे में चली जाती है। शाम को साढ़े छह बजते ही वो अपना लैपटॉप बंद कर देती है और तैयार होकर कहीं जाने लगती है। उसने एक बैग भी टांगा हुआ था साइड में।
अरे, आज इतनी जल्दी ऑफ़िस का काम खत्म हो गया तुम्हारा, वरना तो आठ आठ नौ नौ बजे तक चलता रहता है।
अदिति मुस्कुरा देती है। टाइम से काम शुरू और टाइम से काम खत्म अब से।
गुड। वैसे कहीं जा रही हो क्या?
हाँ थोड़ा यहीं पार्क में वॉक के लिए जा रही थी। अब से रोज जाया करूँगी। काम की वजह से हेल्थ सफ़र कर रही है। थोड़ा शांति से खुद के साथ टाइम बिताऊँगी। ठीक है, जाओ। टाइम से आ जाना। ओके। ये कहकर अदिति अपनी स्कूटी उठाती है और चली जाती है।
उस दिन के बाद से अदिति में कुछ बदलाव सा नहीं आ गया?
हाँ मैं भी महसूस कर रही हूँ, पर जो भी है अच्छा लग रहा है।
हाँ।
लगभग दो घंटे बाद अदिति घर वापस आती है और खाना खाकर अपने कमरे में चली जाती है। अदिति का अब ये रोज का हो गया था। टाइम से उठना, टाइम से ऑफ़िस शुरू करना और वक्त पर ऑफ़िस का काम खत्म करके पार्क चले जाना। आज संडे था, पर तब भी अदिति रोज की तरह ही उठकर अपने पर्सनल लैपटॉप पर कुछ कर रही थी कि तभी उसकी मम्मी रूम में आती है और उसके पास बैठ जाती है। आज तो संडे है ना, तो आज क्या कर रही है? ऑफ़िस का नहीं, कुछ पर्सनल काम है, बस वही कर रही थी मम्मा। अदिति बेटा, कोई बात है क्या? कुछ दिनों से तुम कुछ बदली बदली सी लग रही हो। नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं है। पक्का ना? पक्का। ठीक है। उसकी मम्मी कमरे से चली जाती है और अदिति फिर से अपने काम में लग जाती है। महीना गुजर गया था। अदिति का जो रूटीन था वो बिल्कुल वैसा ही चल रहा था। दूसरी तरफ़ उसके माता पिता उसके लिए रिश्ता ढूंढ रहे थे। एक दिन अदिति पार्क से वापस आई थी कि तभी उसके पिता कहते हैं,
अदिति, तुम्हारे लिए एक रिश्ता आया है। वो लोग अगले हफ़्ते तुमसे मिलना चाहते हैं। मैं सोच रहा हूँ कि सैटरडे संडे में उन्हें बुला लूँ।
पापा आप उन्हें मना कर दीजिए, मैं अभी किसी से नहीं मिलना चाहती।
पर क्यों? तुम तो शादी करने के लिए तैयार थी ना, तो फिर अचानक से ऐसा क्यों? मानता हूँ मिश्रा जी वाली बात का तुम्हें बुरा लगा है, पर शादी के मामलों में तो ये सब होता रहता है बच्ची।
मानती हूँ कि मैंने पहले शादी के लिए हाँ कर दी थी, पर अब मैं फ़िलहाल तैयार नहीं हूँ। मैं ये नहीं कह रही कि कभी नहीं करूँगी, पर अभी मुझे कुछ वक्त चाहिए। और दूसरी बात, आप लोग बार बार मिश्रा जी अंकल वाली बात को बीच में मत लाया कीजिए। मुझे उस बात का कोई बुरा नहीं लगा है।
पर
मैं जो कह रही हूँ अपने मन की बात कह रही हूँ। इस बात का किसी और से कोई लेना देना नहीं है। उम्मीद करती हूँ कि आप समझेंगे और मानेंगे भी।
उसके पिता हाँ में सिर हिलाते हैं। अदिति अपने कमरे में चली जाती है। वो सुबह से अपना कमरा बंद कर लेती है और शाम को ही खोला करती थी। ऐसा लगभग पाँच छह महीने तक चलता रहा। एक दिन अदिति के मम्मी पापा सोफे पर बैठे हुए आपस में कुछ बात करते हैं कि तभी अदिति हाथ में लैपटॉप लिए मुस्कुराते हुए उनके पास आती है। क्या बात है, काफी खुश लग रही है। अदिति लैपटॉप अपने मम्मी पापा के सामने रख देती है जिस पर एक मेल लिखी हुई थी।
ये क्या है?
अदिति के पिता मेल पढ़ते हैं और हैरान होकर अदिति की तरफ देखते हैं।
ये सब कैसे?
आप बस ये बताइए कि आपको कैसा लग रहा है?
कैसा लग रहा है? मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज्यादा। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि सच में तुम्हारी लिखी स्क्रिप्ट इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस ने एक्सेप्ट कर ली।
ये सब हुआ कैसे और कब? पूरा दिन तो तुम ऑफिस करती रहती हो, इस सब का टाइम तो। मैंने जॉब छोड़ दी है। जॉब छोड़ दी? कब? छह महीने पहले। तो फिर तुम पूरा दिन करती क्या थी? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं बताती हूँ, मैंने छह महीने पहले ही अपनी जॉब छोड़ दी थी और तब से मैं पूरा दिन स्क्रिप्ट्स लिखा करती थी और उन्हें अलग अलग जगह भेजा करती थी। बहुत रिजेक्शंस आए शुरू में। एक बार तो मैं हिम्मत हारने ही लग गई थी और सोचने लगी कि शायद ये मेरे लिए है ही नहीं, पर फिर भी मैंने खुद को संभाला और सोचा कि मैंने अपनी कला को वक्त और मौका ही कितना दिया है अब तक। ना तो मैंने उसकी पढ़ाई करी और ना ही उसे निखारने के लिए कोई मेहनत। तब मैंने ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन किया स्क्रिप्ट राइटिंग का और साथ साथ स्क्रिप्ट लिखना शुरू किया। पूरा दिन एक कमरे में रहकर अपना दिमाग चलाना बंद हो जाता है और उतनी क्रिएटिविटी भी नहीं रहती, इसलिए मैं रोज पार्क जाने लगी। वहां खुली हवा में बैठकर और आसपास की चीजों और लोगों को देखकर दिमाग में Kahaniya बुनने लगी। नए नए आइडियाज दिमाग में आने लगे थे। मैं रोज कुछ ना कुछ लिखा करती थी। मैं हर रोज चीज को अलग ढंग से सोचने की कोशिश करती थी। वक्त के साथ बदलाव आने शुरू हुए। मैंने दोबारा से छोटे बड़े हर प्रोडक्शन हाउस में मेल करना शुरू किया। तब जाकर यहाँ से कॉल आई। कॉल के बाद भी उन्होंने स्क्रिप्ट में काफी चेंजेस कराए, पर फाइनली स्क्रिप्ट पास हो गई। मुझे तो अब भी यकीन नहीं हो रहा कि तुम जो बता रही हो वो सच है। तुमने हमें ये बात पहले क्यों नहीं बताई? हो सकता है हम तुम्हारी कुछ मदद कर पाते। शुरू शुरू में मुझे खुद अपने ऊपर भरोसा नहीं था, बस हिम्मत करके कदम बढ़ाया था। मैं आप लोगों को परेशान नहीं करना चाहती थी और दूसरी बात, अपनी जिंदगी की जंग मैं खुद लड़ना चाहती थी, बिना किसी सहारे के।
देर आए पर दुरुस्त आए। हमने कितनी बार तुम्हें ये बात समझाने की कोशिश की, पर तुमने नहीं समझी। पर आज तुम खुद समझ गई, मुझे इस बात की खुशी है।
अदिति उनकी बात सुनकर मुस्कुराने लगती है। खुद नहीं समझी, किसी ने समझाया है।
अच्छा, कौन है वो? उससे तो मिलना पड़ेगा अब, जिसने इतना बड़ा काम किया है।
आप जानते हो उसे।
अच्छा, कौन है वो?
नयन। नयन? वो मिश्रा जी का बेटा? अदिति मुस्कुरा देती है। वो तुम्हें कहाँ मिला? ये सब चल क्या रहा है?
हाँ बेटा बताओ, क्या है ये सब? और तुम्हारे और नयन के बीच?
अरे अरे शांत हो जाइए आप लोग, सब बताती हूँ। नयन वो शख्स जो अदिति की जिंदगी में कुछ देर के लिए आया, वो उसकी जिंदगी में ठहर कैसे गया, वो भी बिना किसी को पता लगे। शादी के लिए इनकार करने के बाद भी कैसे जुड़े हैं अदिति और नयन एक दूसरे से, क्या है उनके बीच का रिश्ता, जानने के लिए देखना मत भूलिएगा छूना है आसमां कहानी का अगला और आखिरी भाग केवल अपने चैनल Anim Stories पर। थैंक्स।